हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi Note 9 और Note 9 Pro के बारे में और आज हम बात करेंगे इनके एप्लीकेशंस के बारे में कि कैसे आप लोग अपने फ़ोन में किसी भी एप्लीकेशंस को परमिशन अलाउ करेंगे और डिनाई करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। Okay, so first of all क्या करेंगे हम यहाँ पे, आ, सबसे आसान तरीका मैं आप लोग को बताता हूँ, एकदम शॉर्टकट तरीका, भी कम समय में ज़्यादा बातें। Okay so first of all क्या करें आप लोग, जैसे कोई भी ऐप की बात करें हम यहाँ पे, जैसे मान के चलिए ऐप को यूज़ कर रहे हैं हम, इसको लॉन्ग प्रेस करेंगे, इसके ऐप इन्फो पे जाएंगे और अगर हमें इसका कोई भी परमिशन को अलाउड नहीं करना है तो हमें देखिए यहाँ पे ऐप परमिशन मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे और सिंपली जो भी परमिशन रहता है, जैसे कि मान के चलिए ऐप को फाइल की जरूरत है तो हम इसको यहाँ से अलाउ कर देंगे या फिर चाहे तो डिनाई कर देंगे। अलाउ का मतलब परमिशन दे दिया, डिनाई का मतलब परमिशन नहीं दिया है। ओके, अदर परमिशंस भी यहाँ पे देखने को मिलती है कि भाई फ्लॉटिंग में चाहिए, वाईफाई कनेक्शन का चाहिए आप लोग को, होम स्क्रीन शॉर्टकट चाहिए, लॉक स्क्रीन में शो चाहिए, ये सब चीज़ें कर सकते हैं ऐप परमिशन पे क्लिक करके। हर एक ऐप्स में आप लोग को अलग अलग परमिशंस रहेगी। जैसे वो ऐप में फाइल मैनेजर का परमिशन मांगता था, कुछ कुछ ऐप में कैमरा का परमिशन मांगता है, कुछ कुछ में कॉन्टैक्ट का रहता है, सब में अलग अलग रहता है। इस टाइप से आप लोग किसी भी ऐप का परमिशन अलाउ डिनाई कर सकते हैं बड़े आराम से। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.